तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे तीन Breakout Stocks के बारे में, जिन तीन स्टॉक्स ने इसका मल्टी ईयर रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे दिया है। जैसे तो मल्टी ईयर रेजिस्टेंस यानी दो तीन साल का बारह रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे दिया है और साथ ही साथ स्टॉक इसका ऑल टाइम हाई को ब्रेक किया है। इसका मतलब कि स्टॉक में अभी शॉर्ट लॉन्ग टर्म के साथ साथ short term में प्रॉफिट बनाने का एक बहुत बड़ा मौका आ गया है। अगर हम short term की बात करें, यानी स्टॉक को अगर आप 20 से लेकर 25 दिन के लिए ख़रीदना चाहते हो, 15-20 दिन इससे बाय करके होल्ड करोगे तो आपको एक बहुत ही शानदार प्रॉफिट मिल सकते हैं। हो सकता है कि 15-20 दिन में आपको शेयर में 10 से लेकर आप 15% की प्रॉफिट इजीली मिल जाए, क्योंकि ब्रेकआउट आने के बाद ये प्रॉफिट आप कह सकते हैं 15-20 दिन में इजीली हमें जनरेट हो जाता है। सो देखिए, इन तीन स्टॉक का मैं टारगेट बताने वाला हूँ कि short term के लिए इन शेयर का टारगेट क्या हो सकते हैं और इसका टॉप डाउन एनालिसिस भी आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। सो हमारे लिस्ट में जो पहला स्टॉक है जिनमें एक अच्छी किसी ब्रेकआउट निकाल कर आया गया है वो है F S L. F S L यानी फर्स्ट सोर्स सॉल्यूशन। अगर हम एफ एस एल शेयर की बात करते हो तो देखिए, इस शेयर को अगर हम वीकली टाइम फ्रेम में देखते हैं, बड़ी टाइम फ्रेम, सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि स्टॉक्स ने फिलहाल कप एंड हैंडल पैटर्न के जरिए इसका ऑल टाइम हाई को ब्रेक किया और ये जो रेजिस्टेंस यहाँ पर ब्रेक किया इस रेस इस स्टॉक्स ने ये 2021 से फॉर्म करके रखा था, मतलब 2021 से अगर कंपेयर करके देखेंगे तो पिछले तीन साल का ब्रेकआउट यहाँ पर दे दिए स्टॉक्स ने। और साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे डेली टाइम फ्रेम में वॉच करते हैं तो एक और अच्छा पैटर्न यहाँ पे हमें मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर हम डेली टाइम फ्रेम में वॉच आउट करते हैं सो देखिए सबसे पहले स्टॉक ने क्या किया, ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट किया और फिर राइज कर रहे हैं। तो ये जो राइजिंग स्टार्ट हुआ है ना, ये मेरे ख्याल से अगले ये एक दो महीना तक चल सकता है। और जो राइजिंग यहाँ पे आया है, जो रिवर्सल यहाँ पर है, किस कैंडल्स आया, सबसे पहले देखिए जो यहाँ पर आप देख सकते हो कि डेली टाइम फ्रेम में इनसाइड बार का कैंडल्स फॉर्म किया था और इनसाइड बार का ब्रेकआउट भी आ गया। इनसाइड बार क्या होता है दोस्तों कि एक लॉन्ग कैंडल होता है और लॉन्ग कैंडल के अंदर एक छोटा सा कैंडल होता है। तो यहाँ पर वैसे ये रेड कैंडल के अंदर एक ग्रीन कैंडल है छोटा सा, और जो मादर कैंडल मतलब जबारा कैंडल है, इसका जैसे ब्रेकआउट आ जाता है स्टॉक भाग जाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये जो breakout candle sorry inside bar था, इसका मादर कैंडल का ब्रेकआउट आ गया, यहाँ पर इसके ऊपर सस्टेन कर रहा है। इसका मतलब देखिएगा कि आज या काल से यहाँ पर एक बहुत ही शानदार मोमेंटम आना चाहिए। और जो लास्ट कैंडल काल के दिन फॉर्म के ये पिन बार्स का कैंडल है, तो ये भी आप देखिएगा सपोर्ट के ऊपर, कोई भी सपोर्ट के ऊपर अगर पिन बार्स का कैंडल फॉर्म करता है सो इंडिकेट करता है कि एक बड़े मूव के लिए शेयर तैयार है। सो ऑफकोर्स दोस्तों ये एक बहुत बड़ा सुनहरा मौका है हमारे लिए कि हम स्टॉक का भी बाय करें, क्योंकि अगले 10-15 दिनों में यहाँ पर बहुत ही अच्छे खासी प्रॉफिट आप जनरेट कर सकते हो। और इसके अलावा अगर यहाँ पर हम एम एस सी डी को प्लेस करें, सो एम एस सी डी अगर प्लेस करें मूविंग एवरेज डाइवर्जेंस, तो यहाँ पर आप देख सकते हो गोल्डन क्रॉसओवर ऑलरेडी हमें मिल गया है, आ, दो तीन कैंडल, दो कैंडल ऑलरेडी यहाँ पर दे चुकी है। तो इसका मतलब देखिए स्टॉक short term के लिए काफ़ी स्ट्रांग नजर आ रहे हैं। तो अब बात करते हैं कि short term के लिए हमारा टारगेट क्या होगा। अगर हम टारगेट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक जिस लेवल को ब्रेक किया, अभी फिलहाल इसी लेवल के आसपास बाई कर सकते हैं, थोड़ा नीचे गिरे तो अच्छा है, मतलब दो सौ पचास के आसपास हम स्टॉक में एंट्री ले सकते हैं। पहला टारगेट दो सौ पचहत्तर या दो सौ अस्सी तक रखेंगे और यहाँ पर जाके अगर टारगेट हिट हुआ तो हम आधा प्रॉफिट बुक करेंगे, बुक करेंगे। यहाँ पर पूरा प्रॉफिट नहीं, आधा प्रॉफिट बुक करेंगे और बाकी अगर स्ट्रॉन्ग नज़र आए तो दो सौ पचासी तक बाकी आधा जो स्टॉक रहेगा वो हम होल्ड करके रखेंगे। और पहला टारगेट यहाँ पर हमारा 230 रखेगा, जो यहाँ पर कह सकते हो कि इस लेवल के आसपास है, मतलब 230 स्टॉप लॉस लगा के आप जरूर चलिएगा। और उसके बाद शेयर है हमारे पास S B I life insurance, एक और शेयर जिन्होंने भी अच्छे खासे ब्रेकआउट दे दिया है बड़ी टाइम फ्रेम में अगर दिखते हैं। तो देखिए state S B I life insurance share पे अगर डेली टाइम फ्रेम पे इसका चार्ट को दिखा जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि राउंडिंग बॉटम का पैटर्न यहाँ पे फॉर्म किया था, इसका ब्रेकआउट यहाँ पर दे दिया। और जो ब्रेकआउट है जिस कैंडल से आप देख सकते हो एक लॉन्ग बुलिश कैंडल से ब्रेकआउट हम यहाँ पे मिल रहा है। और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर अगर हम वीकली टाइम फ्रेम में लेके चलते हैं सो वही पैटर्न आपको यहाँ पर भी नजर आएगा कि वीकली टाइम फ्रेम में भी एक अच्छी किसी ब्रेकआउट है। और यहाँ पर अगर हम एम एस सी रिप्लेस करें मूविंग एवरेज डाइवर्जेंट कन्वर्जेंस, तो ये भी इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पर आप देख सकते हो गोल्डन क्रॉसओवर मिल गया हमें ऑलरेडी दो तीन, दो कैंडल फॉर्म किया गोल्डन क्रॉसओवर के बाद। इसका मतलब कि और दो चार कैंडल आपको यहाँ पे देखने को मिल सकते हैं, मतलब पंद्रह बीस दिन और इसी तरह तेज़ी आपको आगे भी देखने को मिल जाएगा शेयर पे। सो अब बात करते हैं कि स्टॉक में हम कौन सा लेवल्स पे एंट्री ले सकते हैं। जो अगर हम एंट्री लेवल की बात करें टारगेट क्या होगा, सो यहाँ पर आप देख सकते हो स्टॉक ऑलरेडी बहुत ऊपर चला गया है, तो यहाँ पे हमें दो सिनेरियो बन सकता है। अगर स्टॉक गिर जाए तो हम गिरने देंगे कि ये पंद्रह सौ अस्सी या पचासी के आसपास गिरे तभी हम एंट्री ले लेंगे। लेकिन अगर आज के दिन ये ऊपर की लेवल ब्रेक करे, हाई जो प्रीवियस हाई यहाँ पर फॉर्म किया था, ये अगर ब्रेकआउट दे तो ऑफकोर्स आपको ऊपर में ही बाय करना पड़ेगा। अगर प्रीवियस हाई ब्रेक करे तो ऑफकोर्स ये आज से ही भागना स्टार्ट कर सकते हैं, तो इस क्षेत्र में हम यही से बाय करेंगे। लेकिन अगर आज कल के प्रीवियस डे हाई ब्रेक ना कर पाए तो नीचे आते हैं तो हम ये एक पंद्रह सौ अस्सी पचासी के आसपास इसे बाय करेंगे। और पहला टारगेट हम सत्रह सौ लेके चलेंगे, सत्रह सौ पे जाके हम आधा प्रॉफिट बुक करेंगे और बाकी आज जो आधा स्टॉक रह जाएगा उसके साथ हम सत्रह सौ पचास तक होल्ड करके रखेंगे अगर स्टॉक में मोमेंटम सही है तो। और स्टॉप लॉस की बात करें तो पंद्रह सौ पैंतीस के आसपास यहाँ पे हम स्टॉप लॉस रख सकते हैं, ये हमारा बहुत ही शानदार स्टॉप लॉस है। लेकिन याद रखना दोस्तों यहाँ पर जो हमारा रिस्क रिवार्ड रेशियो है वन इस टू टू के लगभग करीब है, लेकिन वन इस टू टू नहीं है। लेकिन दूसरा टारगेट हिट हो जाएगा तो ये वन इस टू टू से ज़्यादा हो जाएगा, मतलब लगभग वन इस टू थ्री के आसपास पहुँच जाएंगे। और हमारे लिस्ट में जो आखिरी इंटरेस्ट स्टॉक है जिन पे भी एक अच्छी किसी ब्रेकआउट आया है वो है रियल फुल। जस्ट तो रियल फुल शेयर पे अगर देखते हैं तो स्टॉक्स ने दोस्तों ब्रेकआउट तो आज कह सकते हो कि पंद्रह बीस दिन पहले ही दे दिया था, लेकिन एक अच्छी किसी सस्टेन यहाँ पे देखने को मिले, मतलब ब्रेकआउट के बाद इसके ऊपर सस्टेन किए, जो कि इंडिकेट करे कि एक बड़े मूव के लिए शेयर तैयार है, क्योंकि सस्टेन ऑलरेडी आ गया है। और अगर हम इस शेयर को डेली टाइम फ्रेम में देखते हैं तो मैं आपको एक और सिनेरियो यहाँ पे बन रहा है। देखिए स्टॉक के पैटर्न की तरफ नज़र डालेगा दोस्तों, ब्रेकआउट के बाद क्या किया है, रिटेस्ट की है, फिर ऊपर जाने की कोशिश की, फिर रिटेस्ट आया, और रिटेस्ट के बाद इस बार जो रिटेस्ट आया है किस कैंडल से आया, अगर डेली टाइम फ्रेम को देखोगे तो यहाँ पे हमें पिन वर्स का कैंडल मिल रहा है।
दोस्तों ये डेली टाइम फ्रेम में पिन बार जो कि इंडिकेट कर रहा है कि सपोर्ट के ऊपर अगर पिन बार्स का कैंडल मिल रहा है डेली टाइम फ्रेम में तो एक बहुत बड़ा इंडिकेशन है कि स्टॉक भागने वाला है। और साथ ही साथ यहाँ पर अगर हम सिंपल मूविंग एवरेज प्लेस करते हैं twenty one day moving average, तो जो पिन बार कैंडल फॉर्म के इसका ऊपर है, ये रहा twenty one day moving average, इसका ऊपर यहाँ पर फॉर्म किए, जो कि एक और इंडिकेशन है कि यहाँ से शेयर एक तेज़ी की तरफ मोड़ ले सकते हैं। तो ऑफकोर्स दोस्तों दो तीन इंडिकेशन यहाँ पे हमें मिल रहा है बाई की तरफ, तो ऑफकोर्स हम शेयर पे बाई के लिए जा सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि कौन सा लेवल पे हम शेयर पे एंट्री लेंगे और टारगेट क्या होगा हमारे लिए। सो देखिए स्टॉक्स ने सस्टेन किए तो ऑफकोर्स हम यही लेवल के आसपास बाई कर सकते हैं क्योंकि सस्टेन ऑलरेडी आ गए हैं। दो हज़ार के आसपास हम स्टॉक को बाई करेंगे या 2020 के आसपास। पहला टारगेट हम बाईस सौ रुपया रखेंगे। आ, वही पहले जैसे हमने बताया कि अगर बाईस सौ पे जाकर स्टॉक थोड़ा सा गड़बड़ आए तो देखिए स्ट्रॉन्ग, अगर स्ट्रॉन्ग मोमेंटम रहे तो आधा प्रॉफिट बुक करेंगे और बाकी आधा से हम रन करेंगे। लेकिन अगर स्टॉक यहीं से जाके थोड़ा सा गड़बड़ाए तो ऑफकोर्स दोस्तों पूरा प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा, लेकिन मोमेंटम स्ट्रॉन्ग रहे तो आधा प्रॉफिट बुक करके बाकी आधा स्टॉक से आप रन कीजिएगा। और स्टॉप लॉस की बात करें दोस्तों तो 1810 पर आप स्टॉप लॉस लगा के चलेगा। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम यह है दोस्तों, जो हमारा रिस्क रिवॉर्ड रेशियो है वन इस टू वन से थोड़ा सा ज़्यादा है, मतलब वन इस टू टू नहीं है। सो यह एक अनफेयर है कि हमें मैनेजमेंट से बाहर जाना पड़ा कि मनी मैनेजमेंट कहता है कि हमेशा one is to two minimum जाना चाहिए, लेकिन ये थोड़ा सा अनफेयर है। तो ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए दोस्तों कि ये वन इस टू टू का रिस्क रिवार्ड रेशियो के साथ आप नहीं जा रहे।